Hello good morning everyone. Madhya Pradesh की डेली current affairs में बात करेंगे आज 23 मार्च के सारे महत्वपूर्ण current affairs के बारे में। सबसे पहले बात करेंगे हम आज के दिवस की। तो आज है 23 मार्च और आज विश्व मौसम विज्ञान दिवस मनाया जाता है। इसके साथ साथ आज की दिन ही शहीद दिवस जो है वो मनाया जाता है, क्योंकि आज के दिन ही 1931 में, ठीक है, 23 मार्च 1931 को भगत सिंह, राजगुरु और सुखदेव इन तीनों को फांसी की सजा अंग्रेज सरकार के द्वारा दी गई थी। इसलिए दो दिवस जो हैं वो आज मनाए जाते हैं। विश्व मौसम विज्ञान दिवस की अगर हम बात करें तो 23 मार्च 1950 को विश्व मौसम विज्ञान संगठन की स्थापना के उपलक्ष्य में इस दिन को मनाया जाता है। ठीक है, अगर हम बात करें तो इस मतलब स्थापना कब हुई थी? 23 मार्च 1950 को, लेकिन इसको मनाना शुरू करा गया 1961 से। सबसे पहले 1961 में इसको मनाया गया था। वर्ष 2021 के अगर हम दिवस की बात करें तो इस इस साल का जो विषय है, थीम है, वो है महासागर जलवायु और मौसम। ठीक है, महासागर जलवायु और मौसम इस वर्ष की थीम है। साथ ही आपको पता होना चाहिए कि अरिस्टोटल जो है इनको मौसम विज्ञान का संस्थापक माना जाता है। अरिस्टोटल यानी कि अरस्तु, हिंदी में इनको अरस्तु के नाम से जाना जाता है। विश्व मौसम विज्ञान संगठन एक अंतर सरकारी संगठन है जिसका मुख्यालय है जिनेवा में, जो स्विट्जरलैंड में है। इसके अलावा विश्व मौसम विज्ञान संगठन में कुल मिलाकर एक सौ इक्यानवे देश और क्षेत्र हैं। माने सदस्य अगर बात करें तो कितने हैं? एक सौ इक्यानवे देश या क्षेत्र इसके कुल सदस्य हैं। क्विक रिकैप करेंगे हम। पहला जो इंपॉर्टेंट current affair था हमारा पिछले वीडियो में, मध्य प्रदेश का जो जबलपुर का भेड़ा घाट है और उज्जैन, ये दोनों जगह पर विज्ञान केंद्र की स्थापना जो है वो की जाएगी। विज्ञान संग्रहालय परिषद, संस्कृति मंत्रालय, भारत सरकार, कोलकाता के द्वारा। अगला प्रश्न है, भारत सरकार के पर्यावरण, वन एवं जलवायु परिवर्तन मंत्रालय द्वारा इस वित्तीय वर्ष में कितनी राशि की स्वीकृति प्रदान करी गई है? तो ये 26 करोड़ 22 लाख रुपए की राशि की स्वीकृति जो है वो भारत सरकार के पर्यावरण, वन और जलवायु मंत्रालय के द्वारा इस वित्तीय वर्ष के लिए की गई है। अगला प्रश्न है, मध्य प्रदेश राज्य मार्शल आर्ट जूडो अकादमी की किस खिलाड़ी का चयन चीन में होने वाली वर्ल्ड यूनिवर्सिटी गेम्स के लिए हुआ है? तो ये मुस्कान सूंधिया इसका सही आंसर है। मध्य प्रदेश में भगौरिया उत्सव का आयोजन कब से किया जा रहा है? तो मध्य प्रदेश में भगौरिया उत्सव का आयोजन किया जा रहा है 22 मार्च से, जो आपका 28 मार्च तक चलेगा। एक सप्ताह तक इसका आयोजन जो है वो किया जाता है। अगला प्रश्न है, माधवराव सिंधिया सिंचाई परियोजना की अनुमानित लागत कितने करोड़ रुपए है? तो ये अनुमानित लागत जो है वो है 5500 करोड़ रुपए। केन बेतवा लिंक परियोजना से उत्तर प्रदेश को कितने मिलियन क्यूबिक मीटर पानी देने को लेकर सहमति बनी है? तो ये कुल मिलाकर 750 एमसीएम जो वाटर है वो केन बेतवा लिंक परियोजना से उत्तर प्रदेश को दिया जाएगा। दिल्ली में आयोजित आईएसएसएफ वर्ल्ड कप शूटिंग प्रतियोगिता में किसने भारत को रजत रजत पदक दिलाया है? तो ऐश्वर्या प्रताप सिंह तोमर हैं। इन्होंने इस प्रतियोगिता में भारत को रजत पदक दिलाया है। अगला प्रश्न था, मध्य प्रदेश के दिग्गज कांग्रेस नेता, पूर्व सांसद कैप्टन सूरज भानु सोलंकी का हार्ट अटैक से निधन हो गया। वे किस ज़िले से सांसद रहे हैं? तो धार ज़िले की जो लोकसभा सीट है, वहाँ से ये सांसद रहे थे। हमारी आउटलुक का वर्जन जो है करंट कंपाइलेशन सितंबर, अक्टूबर, नवंबर का आ चुका है। दिसंबर ऑनवर्ड्स आपको जल्द ही मिल जाएगा, पूरा दिसंबर से लेकर, ठीक है। आज या कल में मैं आपको इसको दे दूँगा दिसंबर का। इसके बाद फिर जनवरी, फरवरी और मार्च का भी आपको मैं दे दूँगा। इसमें आपको मार्च तक ही पढ़ना है 2021 फरवरी 2021 तक का जो करंट अफेयर है वो आप कम से कम कवर करिए। इसके अलावा कुछ ई बुक्स और अवेलेबल हैं, ये भी आप ले सकते हैं। इसके लिए आपको व्हाट्सएप करना होगा या फिर नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दी है, वहाँ से जाके आप इनको ले सकते हैं। सिक्स मंथ का एडिशन भी हमारा अवेलेबल है, ये भी अगर आप लेना चाहें तो ये भी ले सकते हैं। इसके अलावा कुछ और ई बुक्स भी हैं। स्टार्ट करते हैं आज का करंट अफेयर। पहला जो प्रश्न है, हाल ही में किसे वर्ष 2017-18 के लिए डॉक्टर विष्णु श्रीधर वाकणकर राष्ट्रीय सम्मान से सम्मानित किया गया है? तो देखिए, दो लोगों को सम्मानित किया गया है वर्ष 2017-18 के लिए, साथ में वर्ष 2016-17 के लिए। तो इसमें संस्कृति, पर्यटन और अध्यात्म मंत्री उषा ठाकुर ने डॉक्टर विष्णु श्रीधर वाकणकर राष्ट्रीय सम्मान समारोह में प्रोफेसर गिरिराज कुमार को 2017-18 के लिए, प्रोफेसर वी एच सोनवड़े को 2016-17 के लिए डॉक्टर विष्णु श्रीधर वाकणकर राष्ट्रीय सम्मान से सम्मानित किया है। ठीक है, ध्यान रखिएगा, यहाँ पे पिछली बार भी दो लोगों को ये दिया गया था अवार्ड। 2014-15 के लिए दिया गया था पुरातत्वविद इतिहासकार डॉक्टर रमानाथ मिश्र को, जिनका संबंध लखनऊ से है। 2015-16 का जो सम्मान है वो दिया गया था प्रोफेसर विदुला जायसवाल को, जिनका संबंध है वाराणसी से। ठीक है, तो ये भी आपको याद रखना है, 2014 से लेकर 2014-15, 15-16, उसके बाद फिर 16-17 और 17-18, ये चारों सम्मान याद रखिएगा क्योंकि ये पूछे जा सकते हैं आपसे। ठीक है, इसके अलावा अगर हम बात करें संस्कृति विभाग के द्वारा पुरा संपदा के संरक्षण एवं पुरातात्विक संस्कृति के क्षेत्र में राष्ट्रीय स्तर की उत्कृष्ट प्रतिभा को सम्मानित किया जाता है और प्रोत्साहित करने के उद्देश्य से सुप्रसिद्ध पुरातत्वविद डॉक्टर विष्णु श्रीधर वाकणकर की स्मृति में राष्ट्रीय सम्मान ये स्थापित किया गया है। पद्मश्री थे डॉक्टर वाकणकर, इनका जन्म हुआ था मध्य प्रदेश के नीमच ज़िले में। इन्होंने इन्होंने सन उन्नीस सौ सत्तावन में मध्य प्रदेश का जो विश्व धरोहर स्मारक है समूह समूह भीम बैठका की जो खोज है वो करी थी उन्नीस सौ सत्तावन अट्ठावन में, ठीक है, ये ध्यान रखिए। तो ये मतलब काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपका ये है। अगला प्रश्न है, प्रदेश में नवकरणीय ऊर्जा की क्षमता कितनी है? तो जनवरी 2021 तक प्रदेश में नवकरणीय ऊर्जा की जो क्षमता है वो है पाँच हजार चवालीस मेगावाट। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहेगा आपका ये। देखिए, इस प्रकार के जो प्रश्न हैं वो एग्जाम में पूछे जा सकते हैं कि जो क्षमता है एनर्जी की वो कितनी है। तो नवकरणीय ऊर्जा की जो क्षमता है पूरी, अगर विद्युत की खपत और आपूर्ति की बात करें अगर हम मध्य प्रदेश की, तो मध्य प्रदेश में टोटल जो खपत हो रही है या आपूर्ति हो रही है उसमें नवकरणीय ऊर्जा का लगभग योगदान है 24%। ठीक है, ये बहुत बड़ा अमाउंट है और ये अमाउंट जितना ज़्यादा बढ़ेगा उतना हम कन्वेंशनल तरीके जो हैं इलेक्ट्रिसिटी को जनरेट करने के, जिनमें हम पानी का यूज़ करते हैं, कोयले का यूज़ करते हैं, पानी का यूज़ करेंगे तो पानी बर्बाद होगा, कोयले का यूज़ करेंगे तो प्रदूषण होगा। ठीक है, तो ये नवकरणीय ऊर्जा को प्रमोट करना बहुत ज़्यादा जरूरी है। तो 24% भागीदारी एक बड़ा अमाउंट जो है ये मध्य प्रदेश के लिए है। आपको एक और चीज़ याद रखनी है, 24 से याद आया कि जो दिल्ली मेट्रो है, ठीक है, इसको हम जो रीवा का हमारा सोलर पावर पार्क है, प्लांट है, उससे हम दिल्ली को 24 मेगावाट एनर्जी ही दे रहे हैं। वर्ष 2004 तक इन परियोजनाओं की जो क्षमता है वो 30 मेगावाट हुआ करती थी। जनवरी 2021 की स्थिति में 5044 मेगावाट पर पहुंच गई है, जो अपने आप में एक बहुत बड़ा अचीवमेंट है। सौर ऊर्जा से कुल मिलाकर तेईस सौ इक्यासी मेगावाट, ठीक है, पवन ऊर्जा से 2444 मेगावाट, बायोमास से 120 मेगावाट और लघु जल विद्युत ऊर्जा से 99 मेगावाट का विद्युत उत्पादन जो है वो मध्य प्रदेश के अंदर किया जा रहा है। ठीक है, ये डेटा याद रखना है, डेटा महत्वपूर्ण है। परियोजना की स्थापना से रीवा की जो परियोजना है, रीवा की परियोजना की स्थापना से पहली बार ग्रीन एनर्जी फंड प्राप्त करने वाला मध्य प्रदेश देश का पहला राज्य बना है। ठीक है, तो ये भी ध्यान रखिएगा। इसके अलावा कुछ और हम बात करें, कुछ सोलर पार्क हैं जो बन चुके हैं जिनकी स्थापना का कुछ लक्ष्य भी है। वहां पे अगर हम बात करें तो आगर शाजापुर नीमच जो क्लस्टर बनाया गया है सोलर पार्क के लिए, यहाँ पर 1500 मेगावाट का जो मध्य प्रदेश का सबसे बड़ा सोलर पावर पार्क होगा, ये दिसंबर 2022 तक इसको पूरा करने का लक्ष्य रखा गया है। इसके अलावा विश्व की, भारत की सबसे बड़ी ओमकारेश्वर फ्लोटिंग सोलर पार्क परियोजना जो है ये 600 मेगावाट की रहेगी। ठीक है, इसको जुलाई 2023 तक पूरा करने का लक्ष्य रखा गया है। अभी फिलहाल ये जो है आपकी तेलंगाना में ये सबसे बड़ा floating point solar flow solar park floating solar park स्थापित किया गया है। छतरपुर सोलर पार्क की बात करें तो ये 950 मेगावाट की क्षमता है, इसको भी जुलाई 2023 तक पूरा किया जाएगा। मुरैना का जो सोलर पार्क है ये 1400 मेगावाट का बनेगा, इसके अंदर अक्टूबर 2023 तक इसको पूरा करा जाएगा। इसके अलावा सोलर पंप योजना की बात करें तो सोलर पंप योजना के लिए लक्ष्य रखा गया है पैंतालीस हजार सोलर पंप स्थापित किए जाएंगे जुलाई तेईस तक। ये डेटा याद रखिएगा। देखिए, डेटा कई जगह बहुत महत्वपूर्ण हो जाता है, हमें समझ नहीं आता है, लेकिन वो डेटा बहुत महत्वपूर्ण होता है, इसलिए मैं आपको बार बार कह रहा हूँ बिकॉज़ मुझे पैटर्न पता है एक्चुअल में कि व्यापम कहाँ फोकस करता है, व्यापम क्या पूछ सकता है या पीएससी में क्या पूछा जा सकता है, उसी के हिसाब से मैं वीडियो आपको दे रहा हूँ। तो ये डेटा ज़रूर याद रखिए, मैं बार बार ये चीज़ बोल रहा हूँ आपसे। इसके अलावा ध्यान रखिए, वर्तमान वर्ष में अब तक 6,871 सोलर पंप स्थापित किए जा चुके हैं, ठीक है, और लगभग 23,500 किसानों ने सोलर पंप स्थापना के लिए पंजीयन कराया है। ये सोलर पंप स्थापना की हम बात कर रहे हैं, ठीक है। राज्य शासन का जुलाई 2023 तक 45,000 सोलर पंप योजना का लक्ष्य जो है वो रखा गया है। साथ ही सोलर रूफटॉप परियोजनाएँ भी मध्य प्रदेश में चल रही हैं। अब तक करीब 41 मेगावाट की 3,642 कार्य विभिन्न स्तरों पर कार्यशील हैं। मध्य प्रदेश का पुलिस डिपार्टमेंट है या मध्य प्रदेश की कोई गवर्नमेंट की बिल्डिंग है या मंडीदीप में बहुत जगह सोलर रूफटॉप परियोजना जो है वो लगाई गई है, ठीक है। तो कुल मिलाकर 41 मेगावाट विद्युत जनरेट जो है वो इससे करी जा रही है अलग अलग स्तरों पर। इस वर्ष में 2021-22 में 40 मेगावाट क्षमता की सोलर रूफटॉप संयंत्रों को बड़े शासकीय भवनों में स्थापित किए जाना है, यानी ये लक्ष्य जो है 40 मेगावाट का इस वर्ष का भी रखा गया है। तो ये सारी चीजें आपको याद रखनी है। अगला प्रश्न है, आगामी बारिश के मौसम में वन विभाग द्वारा प्रदेश में कितने पौधे रोपने का लक्ष्य रखा गया है? देखिए, दो चीजें यहाँ पर। पहली चीज तो ये है कि ये जो लक्ष्य है, मध्य प्रदेश का जो वन मंत्रालय, वन विभाग है, विजय शाह है, कुंवर विजय शाह है जिसके कैबिनेट मंत्री हैं, और इनने जो लक्ष्य रखा है वो रखा है पांच करोड़ के समथिंग पौधे रोपने का। ऑन एवरेज अगर देखा जाए तो पांच करोड़ के अप्रॉक्स जो मध्य प्रदेश का वन विभाग है इतने पौधे रोपता है, ठीक है। अब पांच करोड़ में से जितने भी पौधे बन जा, पेड़ बन जाते हैं वो एक अलग चीज है। देखिए, आगामी जो बारिश का मौसम होगा उसमें पाँच करोड़ पौधे रोपने की योजना पर वन विभाग काम कर रहा है। इसमें प्रदेश विभाग की जो करीब 170 रोपड़ियां जो नर्सरी हैं उनमें पौधे तैयार करने के निर्देश जो हैं वो दिए गए। इसके साथ साथ चालीस हजार हेक्टेयर से अधिक जो बिगड़े वन है, जहां पेड़ नहीं बचे हैं, उनको सुधारने की रणनीति पर पर भी काम वन विभाग कर रहा है और इसके लिए रक्षा मंत्रालय से 1500 करोड़ रुपए भी मिलेंगे। ये बहुत महत्वपूर्ण है, ठीक है। ये बहुत महत्वपूर्ण है कि रक्षा मंत्रालय 1500 करोड़ रुपए जो है वन विभाग को पौधे रोपने के लिए दे रहा है। मंत्रालय जो है वो अंडमान निकोबार में एक परियोजना पर भी काम कर रहा है जिसके लिए बड़ी संख्या में जंगल में कटाई की जाएगी, ठीक है। इसी की जो भरपाई है वो मध्य प्रदेश में बिगड़े वनों को सुधार कर की जानी है, ठीक है, ये ध्यान रखिएगा। देश में सबसे ज्यादा चौरानवे हजार छह सौ नवासी वर्ग किलोमीटर वन क्षेत्र मध्य प्रदेश में है और वनावरण है सत्तर हजार चार सौ बयासी और प्रदेश में हर साल औसत पांच करोड़ पौधे रोपे जाते हैं, ठीक है। ये सारी चीज याद रखना है।
आगे बात करेंगे स्पोर्ट्स current अफेयर की मध्य प्रदेश के। बेंगलुरु में अभी तीन दिवसीय राष्ट्रीय सब जूनियर जूनियर बालिका कुश्ती प्रतियोगिता आयोजित की गई की गई थी, जिसमें मध्य प्रदेश के खिलाड़ियों ने एक रजत पदक और छह कांस्य पदक अर्जित किए हैं। कुल मिलाकर सात पदक जो हैं वो इसमें मध्य प्रदेश के जो खिलाड़ी हैं उनके द्वारा जीते गए। ठीक है, ये तो हो गई है एक बात। अब बात करते हैं किस किस ने ये प्रतियोगिता में जीते हैं। अंतिम दिन की बात करें तो सब जूनियर बालिका वर्ग का सत्तावन किलोग्राम की जो कैटेगरी है उसके अंदर इंदौर की हंसाबेन राठौर, ये ध्यान रखिए, इंदौर की हंसाबेन राठौर ने कांस्य पदक जीता है। ठीक है, इनका संबंध किससे है? कुश्ती से है। पैंसठ किलोग्राम भार वर्ग में भोपाल की रेखा जाट, ठीक है, इन्होंने प्रदेश को दूसरा कांस्य पदक दिलाया। तिहत्तर किलोग्राम भार वर्ग में भोपाल की हिमांशी पंजाबी ने टीम को तीसरा कांस्य पदक दिलाया। इससे पहले पिछले दो दिनों में सब जूनियर के 46 किलोग्राम वर्ग में भोपाल की माधुरी पटेल ने मध्य प्रदेश को रजत पदक दिलाया था। साथ ही में 40 किलोग्राम भार वर्ग में खंडवा की जो राशि यादव हैं, इन्होंने कांस्य पदक दिलाया था। आपको भार वर्ग याद रखने की जरूरत नहीं है, आप तो बस नाम रख लो, यहाँ पर नाम इंपॉर्टेंट है। इतना ज्यादा देखिए स्पोर्ट्स से जो आपके क्वेश्चंस पूछे जाएंगे, ये ध्यान रखिए, स्पोर्ट्स से MPPSC में या व्यापम में जो प्रश्न, व्यापम तो देखो कुछ भी पूछ सकता है, है ना, पी भी कुछ भी पूछ सकता है, कोई गारंटी नहीं। लेकिन MPPSC में जो प्रश्न पूछे जाएंगे वो पूछे जाएंगे अगर कोई नेशनल लेवल का चैंपियनशिप हो या इंटरनेशनल लेवल का चैंपियनशिप हो। जैसे अभी हमने कल के वीडियो में ऐश्वर्या प्रताप सिंह के बारे में डिस्कस किया था, वो प्रश्न पूछा जा सकता है पीएससी में। पीएससी में आपकी जो सब जूनियर जूनियर ये सब होते हैं ये नहीं पूछेंगे। ये केवल कंटेंट मैं इसलिए रखता हूं ताकि आपको इन खिलाड़ियों के नाम बने रहें याद, ठीक है, कि इनका संबंध कुश्ती से है, इनका संबंध शूटिंग चैंपियनशिप से है। बस इतना चीज आपको यहाँ पर याद रखनी है। बाकी ये कि याद ये रख सकते हैं कि बेंगलोर में ये आयोजित हुई थी और इसके अंदर सात पदक मध्य प्रदेश ने कुल जीते हैं। ठीक है, इसके अलावा खिलाड़ियों के नाम याद रखिएगा, ये याद रखने की जरूरत नहीं है, आप अननेसेसरी दिमाग पे बहुत ज्यादा लोड लेने की जरूरत नहीं है। आप इतना करंट अफेयर है कि आप क्या-क्या पढ़ोगे, ठीक है, तो आपको जो चीज याद रखने की जरूरत है केवल आप वो चीज याद रखिए, दिमाग पे अननेसेसरी लोड मत दीजिए क्योंकि सिलेबस बहुत ज्यादा होता है। ठीक है, ध्यान रखिएगा। इसके अलावा भोपाल की पूजा जाट जो हैं ये इंपॉर्टेंट हैं, इन्होंने जूनियर वर्ग के तिरपन किलोग्राम भार वर्ग में कांस्य पदक और भोपाल की हिमांशी ने कांस्य पदक जीतकर मध्य प्रदेश का खाता खोला था पहले दिन। ठीक है, कुल मिलाकर सात पदक जो है वो यहाँ पर इन खिलाड़ियों ने जीते हैं। आगे ये भी स्पोर्ट्स का ही करंट अफेयर है। अब बेंगलुरु में अग्रम राइडिंग क्लब जो है उसमें राष्ट्रीय घुड़सवारी प्रतियोगिता का आयोजन किया गया, ये इंपॉर्टेंट है, ये आपको याद रखना है। ठीक है, इस प्रतियोगिता में मध्य प्रदेश घुड़सवारी अकादमी के जो खिलाड़ी हैं, इक्वेस्ट्रियन अकेडमी जो होती है, चलिए कमेंट करके बताइए कि अकादमी कहाँ स्थित है और इसकी स्थापना कब हुई थी।
ठीक है, तो इसमें फराज खां और राजू सिंह भदौरिया, इन्होंने दो स्वर्ण और एक रजत पदक मध्य प्रदेश को दिलाए हैं। तो फराज खां जो हैं, इन्होंने हर्लिकेन अश्व जो है, ठीक है, उस पर प्रतिभा प्रदर्शन करते हुए Concord cross country national one star senior व्यक्तिगत स्पर्धा में स्वर्ण पदक अर्जित किया। ध्यान रखिए, फराज खान ने स्वर्ण पदक अर्जित किया। प्रतियोगिता के प्री नोवाइस टीम इवेंट में फराज खान ने अजान अश्व और राजू सिंह ने प्रताप अश्व का प्रदर्शन करते हुए मध्य प्रदेश को स्वर्ण पदक दिलाया। तो ये फराज खान और अजान का स्वर्ण पदक हो गया, सॉरी फराज खान और राजू सिंह भदौरिया का स्वर्ण पदक हो गया। इसके अलावा राजू सिंह ने प्री नोवाइस क्रॉस कंट्री व्यक्तिगत स्पर्धा में प्रताप अश्व पर प्रदर्शन कर रजत पदक अर्जित किया है। तो इस प्रकार से दो स्वर्ण, एक फराज को इंडिविजुअल कैटेगरी में मिला है और एक आपका राजू सिंह भदौरिया को इंडिविजुअल कैटेगरी में मिला है और एक दोनों को मिक्स्ड, दोनों को एक साथ मिला है, ठीक है, अलग अलग कैटेगरी में। तो ये अपने को सारा कुछ याद रखना है, ये प्रश्न आपसे एग्जाम में आ सकता है। दो प्रश्नों की बात करेंगे हम। निम्न में से किस विभाग ने शगुन वेब पोर्टल की शुरुआत करी है? तो देखिए, शगुन जो वेब पोर्टल है इसकी शुरुआत करी गई है मानव संसाधन विकास मंत्रालय के द्वारा, ठीक है, किसके द्वारा? मानव संसाधन विकास मंत्रालय के द्वारा। और ये क्यों करी गई है? ये करी गई है जो भारतीय स्कूल शिक्षा प्रणाली है उसमें उसको पारदर्शी बनाने के लिए, ठीक है, शगुन वेब पोर्टल की स्थापना करी गई है। इसके अलावा मैं एक और चीज बता दें आपको हम कि मानव संसाधन विकास मंत्रालय के द्वारा इस इस वर्ष जो 2019-20 में जो पोर्टल स्टार्ट करे गए हैं उनके बारे में भी थोड़ा सा बता देता हूं मैं आपको। जैसे एक पोर्टल जो स्टार्ट है वो किया गया है I got portal, ठीक है, और ये ये करा गया है जो डॉक्टर, नर्स या सुरक्षाकर्मी हैं या आप स्वच्छता कर्मचारी हैं या आपकी जो पुलिस संगठन है, स्वयंसेवक हैं, उनको जैसे मैनेजमेंट करना पड़ता है उनको, जैसे एक तरीके से रोगियों का मैनेजमेंट करना है या पुलिस को अलग अलग लोगों का मैनेजमेंट करना है, कहीं आंदोलन हो रहा है तो वो सब चीज़ें करना है, तो इनको इनके लिए ये पोर्टल लॉन्च करा गया ताकि ये कुशलता से इन चीज़ों के इन मैनेजमेंट को सीख सकें, ठीक है। इसके अलावा मानव संसाधन विकास मंत्रालय ने एक युक्ति पोर्टल भी लॉन्च किया हुआ है, ठीक है। युक्ति पोर्टल जो है ये करा गया है कोरोना वायरस के लिए मंत्रालय द्वारा किए गए प्रयासों की निगरानी करने के लिए, ठीक है। और इसके अलावा एक मनोदर्पण मनोदर्पण पोर्टल भी लॉन्च करा गया है, किसके द्वारा? मानव संसाधन विकास मंत्रालय के द्वारा। छात्रों और अध्यापकों के मानसिक स्वास्थ्य को ध्यान में रखते हुए उन्हें तनाव मुक्त रखने के लिए ये जो पोर्टल है ये शुरू करा गया है। इसके अलावा एक और जो सबसे महत्वपूर्ण है एमपीपीएससी एस्पायरेंट्स के लिए वो है आपका अभियंता पोर्टल। अभियंता पोर्टल जो है, अभियंता पोर्टल क्यों चालू करा गया है? मानव संसाधन विकास मंत्रालय के द्वारा ये करा गया है क्लाउड कंप्यूटिंग, क्लाउड कंप्यूटिंग और आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस और आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस को शामिल करके जागरूकता पैदा करने के लिए इस पोर्टल की शुरुआत करी गई है। देखिए ये जो है आपका ई गवर्नेंस के अंदर भी आ जाएगा, ये आपका आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के सिलेबस के अंदर भी आ जाएगा ये पोर्टल, ठीक है। ठीक, क्लाउड कंप्यूटिंग है तो कंप्यूटर का क्वेश्चन भी यहाँ से बन सकता है, ठीक है। तो सारी चीजें आप यहाँ पर याद रखिए। एक और पोर्टल स्टार्ट करा गया है 2019-20 में, जो है आपका कर्तव्य पोर्टल, ठीक है, कर्तव्य पोर्टल। ये इतने सारे पोर्टल जो हैं वो आप याद रखिएगा, ठीक है। अगला जो प्रश्न था हमारा वो था पाकिस्तान की पहली महिला हिंदू जज कौन बनी है। तो देखिए सुमन कुमारी जो है ये आ, मतलब पहली पाकिस्तान की पहली हिंदू महिला जज जो है वो बनी है, ठीक है। तो ये अपने आप में एक महत्वपूर्ण करंट अफेयर होता है कि अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर जो महिलाओं की नियुक्तियां होती हैं, ठीक है, वो पहली बार हो रही हैं तो और ज़्यादा महत्वपूर्ण आपकी हो जाती हैं। इसके अलावा यहाँ पे अगर हम बात करें तो तुलसी गैबर्ड, इनके बारे में बता देता हूं मैं आपको। तुलसी गैबर्ड जो है, तुलसी गैबर्ड यूएसए का जो राष्ट्रपति का चुनाव हुआ था उसमें खड़ी होने वाली पहली हिंदू महिला थी, ठीक है, ठीक है, ध्यान रखिए, हिंदू वुमन, ठीक है। इसके अलावा अगर हम बात करें कमला हैरिस की, तो कमला हैरिस के बारे में तो आप मतलब सुनते ही रहते हैं कि यूएसए की जो उपराष्ट्रपति चुनाव लड़ने वाली भारतीय मूल की महिला हैं, ठीक है। इसके अलावा अगर हम बात करें प्रीति पटेल की, तो ये ब्रिटेन की गृह सचिव हैं, ठीक है, ब्रिटेन की गृह सचिव आपकी ये हो जाती हैं, ठीक है। तो ये इतनी चीजें आप जो है वो याद रखिएगा। आज के लिए आपका पहला प्रश्न है, वर्ल्ड बैंक के द्वारा जारी ईज ऑफ डूइंग बिजनेस में, ईज ऑफ डूइंग बिजनेस में भारत को कौन सा स्थान मिला है, ठीक है। एक और चीज आपको कमेंट करनी है यहाँ पर, किस देश को इसमें पहला स्थान मिला है, ठीक है। दूसरा जो प्रश्न है वो है अंतर्राष्ट्रीय जैव विविधता दिवस कब मनाया जाता है। तो अंतर्राष्ट्रीय जैव विविधता दिवस, इन चार ऑप्शन में से एक आपको कमेंट करना है। साथ ही आपको ये भी बताना है कि 5 जून, 22 मई, 21 मार्च, 4 फरवरी को कौन कौन से दिवस मनाए जाते हैं। सब हर दिन कोई ना कोई दिवस मनाया जाता है, ये भी आपको कमेंट करना है। वीडियो को यहीं फिनिश करते हैं। अगर वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक करिएगा, वीडियो को शेयर करिएगा, वीडियो का कमेंट करिएगा ज़्यादा से ज़्यादा। Thank you very much.